आलो एक ऐसी सब्जी है जो हर किसी की मन पसंद होती है और इससे हर दिन कुछ न कुछ तो बनाया ही जाता है आज मैं आपकी रिलेकर आई हूँ आलो कि ऐसी मुझेदार डिलीसिस और बहुत बहुत नए तरिके की रेसिपी जिसको गर आपने एक बार देख लिया तो बनाने स से रोक नहीं पाएंगे इतनी ज्यादा ओसम है और स्वाद इसका इतना ज्यादा डिलीसिस है कि बस उंगलिया चाटते रह जाए बहुत ही कम चीजों से कम महनत में बन कर तयार होती है और देखना जो भी खाएगा ना वाहवा करता रह जाएगा तो पूरी वीडियो को ला क्वांटिटी कम जादा कर सकते हैं मैंने आठ आलो लिये हैं और अब आलो को अच्छी तरी किस मैंने पानी से पहले धो लिया था और वापस से हम इनको एक बार चील लेंगे फिर से एक बार पानी से धो लेंगे तो चलिए सारे आलो को हम चील कर तयार कर लेंगे यहां मैं मैंने छोटी वाले आलू लेए हैं अगर आपके बस बड़े वाले आलू हो तो आप उनको दो टुकड़ों में काट कर ले सकते हैं चलिया आलू कैसे को करना है वो देख लेते हैं उसके लिए मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है थोड़ी भारी तलीकी लेनी है और इसमें हम एक से रेड़ कप जितना पानी डालेंगे पानी ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि ये सारा पानी हम बाद में यूज करने वाले हैं इसलिए उतना ही डालें जितनी की ज़रूरत हो तो यहां मैंने एक कप पानी डाल दिया है इसमें सबसे पहले ये सारे छिले हुए आलू साथ ही तीन पके हुए टमाटर और एक बड़ी साइस का प्याज तो प्याज को मैंने इस तरीके से मोटा मोटा काट कर लिया है ताकि अगर आगर इनको कुक करें तो बहुत जादा मसीशे ना हो जाए साबुत साबुत रहे इसलिए बड़े टुकडो में काटना है तीखेपन के लिए 3-4 हरी मिर्चे ले सकते हैं अगर आपको तीखा जादा पसंद है तो आप जादा ले सकते हैं हरी मिर्चे और अब इसमें डाल देंगे काजू तो क्रीमी टेक्शर देने के लिए मैंने आप लगभग 2 बड़ा चमच काजू का इस्तमाल किया है आप यहाँ पर चाहें तो मुंग फली के दाने या फिर सफेद तिल का इस्तमाल भी कर सकते हैं दो बड़ा चमच तो इस सारी चीज़े मैंने पानी में डाल दी है और इन सारी सब्जियों को हमें एक साथी पकाना होगा यहाँ पर आप चाहें तो कूकर का इस्तमाल कर सकते हैं कूकर में डालकर एक सिट याने तक पका सकते हैं मैं इनको गैस पर रख देती हूँ और लगभग 12 मिनिट तक अच्छी तरीके से उबलने देंगे 12 से 13 मिनिट हो चुके हैं अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं और मैंने यहाँ पर आलो को ओवर कुक नहीं किया है लगभग 90 परसंट तक आलो को कुक कर लिया है इतना ही पकाना है कि जो आलो है वो पूरी तरीके से तूटे नहीं अब यहाँ पर देख सकते हैं जो टमाटर है वो भी अच्छी तरीके से कुक हो चुके हैं और जो भी इनके छिलके हैं उपर उपर के वो हमें हटा लेना है लेकिन पूरी तरीके से थंडा होने के बाद तो देखिए अच्छी तरीके से थंड़े हो गया है आप सबसे पहले क्या करेंगे इस पानी वे से हम जो आलू है उनको निकाल कर अलग प्लेट में रखेंगे और बाकी की जो चीजे हैं उनको अलग रखेंगे यहां सारे आलो को निकाल लेते हैं और देख सकेते हैं जो आलो है, पूरी तरीके से ओवर्कुक नहीं किया है मैंने, आलो को भी साइट मी रखते हैं, और चलिए इन सारे जो हमने चीजे कुप की हुई है पानी है उसको आप ही नहीं डालेंगे पानी हम बाद में यूज़ करेंगे तो पहले प्याज, टमाटर, काजू और हरी मिर्च को डाल देते हैं इस मिक्सी के जार में और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका एकदम स्मूध सी प्यूरी तयार करेंगे तो ध्यान रहें जो पान हो गया है और काजू भी देखें कितने अच्छी से नरम हो गया है तो अगर आप मुंगफली या तिल ले रहे हैं तो ऐसे इनको पका कर लें और यह लीजिए मैंने इसका पेस्ट बना लिया है अच्छी तरीकी से पीस लिया है कि रेखें तो इनको हम निकाल लेते हैं कासा हम इसके अंदर आलो जो हमने उबाल करके लिए हुए थे तो सबसे पहले हम सारे आलो को करेंगे इनको हमें अच्छी तरीके से गोल्डन और क्रिस्प करना है एक बढ़िया सी लेयर आलो के उपर आ जाए उसके लिए में आधी चूटी चमच कास्मीरी लाल मिडशी प करेंगे आलो के उपर एक पतली सी क्रिस्पी लेयर आ जानी चाहिए उतना हम इनको पकाएंगे और यह देखिए तीन से चार मिनिट के बाद आलो के उपर अच्छी खासी लेयर आने लगी है बढ़िया सी क्रिस्प हो गया है और लाल मिडशी और हल्दे डाले से इनका कलर बहुत ही जदे लाजवाव आ गया है देख रहा है बहुत ही बढ़िया लग रही है तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं अलग प्लेट में फ्लेम को थोड़ा कम कर दे और अब जो कढ़ाई में तेल बचा हुआ है इसी में हम सारी चीजे एड़ करेंगे तो सबसे पह इनको अच्छी तारीके से क्राकल होने तक पकाएंगे धिमी आज पर पकाना है जाधा इनको भूना नहीं और जलाना नहीं है दिमी आज पर अच्छी से मिलाने के बाद इसमे डालेंगे लैसन, अद्रक और हरी मिर्श इसको मैंने ओकली में कोट करके लिया है आप चाहें तो पेश्ट बनाके भी ले सकते हैं, या फिर लेसुन को चाहें, तो स्किप भी कर सकते हैं, धीमी आज पर इनको अच्छी तरीके से पकाएंगे, ताकि बढ़िया से इनका फ्लीवर आ जाया तेल में, और यह जादा जले नहीं, आप चाहें तो लेसुन और अद्रक और हरी म पाउडर, आदी छोटी चमश लाल मिडशी पाउडर, सिर्फ कलर के लिए यूज किया है, अगर आप चाहें तो इसको हटा सकते हैं, सिर्फ हल्दी से भी काम हो जाएगा, अब इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर एक टी स्पून भरके, जादा नहीं डालना, इस हम नहीं जो पेश्ट तयार किया था ना, यह टमाटर और प्याज वाला वह हम इसके अंदर एड़ करेंगे, तो चलिए यह सारा पेस्ट हम इस मसाले में डाल देते हैं, फ्लेम को इस टाइम पे कम रखना है, और अच्छी तरीके से मसालों के साथ इस पेश्ट को तब तक फ्लेम को कम रखेंगे, जैसे यह बढ़िया से मिक्स हो जाएंगे, फिर हम फ्लेम को हाई करेंगे और इस पेश्ट को तब तक भूनना है, जब तक इसमें सो गीला पन है वो इकदम ड्राइ हो जाए, जितना अच्छे से आप इनको भूनेंगे उतना ही गजब का अलगी लेवल का टेस्ट आपको मिलेगा, क्योंकि जो पेस्ट है वो अच्छी तरीके से कुक तो हो चुका था लेकिन भूना नहीं था, और इनको भूनना बहुत जरूरी है इस रेसिपी में, अगर आप तुरंथी इसमें बागी चीज़े आट कर देंगे ना तो वो टेस अलो की सबजी कैसा स्वाद आपने कभी नहीं खाया होगा, तो चलिए मसाले भून गये हैं, अब हम इसमें डाल देंगे हमारे फ्राइ के हुए एक तम बढ़िया क्रुस्पी से, यह सारे आलो हम इसमें आट करेंगे, तो इस टेंप मैंने फ्लेम को कम कर लिया है ताकि मसा साले जले नहीं, और सारे आलो को डालने के बाद, इसमें डालेंगे स्वाद के साब से नमक, और इस रेसिपी में सबसे अलग सा स्वाद देगा, यह सांबर मसाला, और इसकी रेसिपी के लिंक आपको वीडियो के निचे मिल जाएंगे, यह घर पे बनाया हुआ सांबर मसा अगर आपको ज़्यादा पतली ग्रेवी पसंद हो तो आप ऊपर से थोड़ा सा पानी और एड़ कर सकते हैं जो साधा हो मैं यहाँ पर ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी क्योंकि जो आलू है और सारी सबजियां है वो मसाले अच्छी तरीके से कुक हो चुके हैं तो अब इनको ज़्यादा देर पकानी की ज़रूरत नहीं है सिर्फ 5-7 मिनिट हम इनको धीमियाज पर पकाएंगे ताकि जो आलू थोड़े बहुत कच्छे रहे गए हैं अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए और मसालों के साथ दूब कर और ज़्यादा टीस्टी हो जाए धीमियाज पर पकते हैं इनको पांच मिनिट हो चुके हो और अब आये चेक कर लेते हैं वाव आप देख सकते हैं इसका लुक कितना ज़्यादा ओसम लग रहा और खुश्बूब इसकी बहुत बहुत लाचवाब है आलू अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं तरीके से बनकर तयार है तो अगर आप रोज के खाने से बोर हो गये हैं तो इस तरीके से दमालू एक बार जरूर ट्राय कीजेगा इसमें एक अलग सा टेश्ट देने के लिए मैंने थोड़े से देशी खी में लाल मिर्ची पाउडर मिला लिया है और हलका सा गरम कर लिया ह किसी भी रोटी, चपाती, पराँठे के साथ आप इनको सौफ कीजे जो भी खाएगा देखना वावा करता रहा जाएगा किसी भी छोटी मोटी पाटी में भी आप इनको सौफ कर सकते हैं तेवहारों में या फिर जब भी कुछ अलग सा खाने का मन करें तो आप इस रेसीप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को जरूर से सबस्क्राइब कीजिएगा ताकि आपके पास हर दिन एक नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगी वो भी फ्री में ये नए तरीके के आलो आपको कैसे लेगे जरूर से कॉमे अबosition बीडियोस प्रीके के लिए, प्रीके के लिए अफठास जरूर को झालो करने हों से ताकि दिन एक का ररीके कीजिcessor.